हरे कृष्णा, राधे राधे। आप सभी भक्तों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ मकर संक्रांति के बारे में। साल 2023 में Makar Sankranti Kab Hai, 14 या 15 जनवरी को, इस बात को लेकर सभी लोगों के मन में संशय है। तो आज की वीडियो में मकर संक्रांति से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपसे शेयर करने वाली हूँ कि कब है मकर संक्रांति और मकर संक्रांति के दिन स्नान दान का बहुत अधिक महत्व होता है। तो स्नान दान का सबसे शुभ मुहूर्त क्या है, मतलब किस समय में आप स्नान करते हैं, दान करते हैं तो इसका फल आपको बहुत अधिक प्राप्त होता है। और मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्य देव की पूजा करने से समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो आज के दिन भगवान सूर्यदेव की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए, कौन सी चीज़ भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय अगर हम जल में डालकर अर्पित करते हैं तो हमारे मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। जैसे कि अगर आपको सरकारी नौकरी की कामना है या अपने जीवन में अपने करियर में सफलता पाना चाहते हैं, नौकरी और व्यापार में सफलता पाना चाहते हैं, शिक्षा में सफलता पाना चाहते हैं और समाज में, परिवार में मान सम्मान पाना चाहते हैं, प्रतिष्ठा पाना चाहते हैं, तो इसके लिए आज विशेष रूप से भगवान सूर्यदेव की आराधना किस प्रकार से करनी चाहिए। और अगर आपको संतान प्राप्ति की कामना है, मन चाही संतान प्राप्ति की कामना है, जैसे कि आपको पुत्र प्राप्ति की कामना है या पुत्री की प्राप्ति की कामना है, तो मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्य की पूजा करते समय किन बातों का आपको ध्यान रखना है, कौन सी चीजें डालकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना है और किन मंत्रों का जप करना है, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। दोस्तों, बात करें मकर संक्रांति के बारे में तो साल 2023 में मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाई जाएगी, क्योंकि देखिए मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्यदेव धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं और जब भगवान सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करते हैं उसी दिन मकर संक्रांति का पावन पर्व मनाया जाता है। तो इस बार मकर संक्रांति में भगवान सूर्यदेव के प्रवेश करने का समय है 14 जनवरी को रात्रि आठ बजकर इकतालीस मिनट पर। तो 15 जनवरी को यानी कि सूर्योदयकालीन तिथि में ही हमेशा मकर संक्रांति मनाई जाती है। तो 15 जनवरी को मकर संक्रांति मनाई जाएगी और रविवार का दिन होगा, तो विशेष रूप से भगवान सूर्यदेव की पूजा का दिन होता है। और ऐसे में जब मकर संक्रांति रविवार के दिन आ जाती है तो आज की पूजा का आपको दुगना लाभ प्राप्त होगा। और मकर संक्रांति के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का और दान देने का विशेष महत्व होता है। तो अगर आप पवित्र नदी में जाकर स्नान कर पाते हैं तब तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है, लेकिन अगर ऐसा संभव न हो तो घर में ही अपने स्नान के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर और काले तिल डालकर आप स्नान कर सकते हैं। अब बात करें पुण्यकाल और महापुण्यकाल के समय के बारे में। देखिए, मकर संक्रांति के दिन पुण्यकाल का समय होगा सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर में बारह बजकर तीस मिनट तक और महापुण्यकाल का समय होगा पंद्रह जनवरी को सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट तक।
तो पुण्यकाल और महापुण्यकाल के समय में अगर आप दान देते हैं, कोई मंत्र जप करते हैं, कोई पूजा पाठ इत्यादि करते हैं, कोई भी शुभ कर्म करते हैं, तो उसका फल आपको बहुत अधिक प्राप्त होता है। इसलिए पुण्यकाल और महापुण्यकाल के समय को जरूर ध्यान में रखिए। इसी समय में अगर आप दान देते हैं तो श्रेष्ठ माना जाएगा। और अब बात करें कि किन चीज़ों का दान करना चाहिए, तो देखिए आज के दिन आप गुड़ का दान कर सकते हैं, तिल का दान कर सकते हैं और जैसे कि काले तिल, सफ़ेद तिल, दोनों ही तिलों का दान किया जा सकता है। वैसे काले तिल विशेष रूप से आज दान किए जाते हैं। और हाँ, तिल से बनी हुई मिठाइयाँ जैसे कि गजक, रेवड़ी, ये सब चीज़ें भी आप दान कर सकते हैं। काले तिल से या सफ़ेद तिल से बने हुए जो लड्डू होते हैं, ये भी आप किसी ब्राह्मण को या किसी ज़रूरतमंद को दान कर सकते हैं। और आज के दिन खिचड़ी का दान विशेष रूप से किया जाता है। तो आप चाहें तो खिचड़ी की कच्ची सामग्री जैसे कि चावल, दाल इत्यादि और सब्जियां, घी, हल्दी, मसाले, नमक, ये सभी चीज़ें एकत्रित करके और कच्ची सामग्री का भी दान कर सकते हैं, या फिर घर में खिचड़ी बनाकर और किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भी भोजन करा सकते हैं। और इसके अलावा आप गर्म वस्त्रों का दान कर सकते हैं, ऊनी वस्त्रों का दान कर सकते हैं, बर्तन का दान कर सकते हैं। मकर संक्रांति के दिन अगर आप तांबे के पात्र का दान करते हैं तो इसे बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। तो देखिए, दान अपनी इच्छा के अनुसार, सामर्थ्य के अनुसार किया जाता है। तो आपके पास जितनी भी सामर्थ्य हो, आप जो भी चीज़ दान करना चाहते हैं, आज का दिन बहुत श्रेष्ठ होता है। आज के दिन जो हम दान करते हैं उसका सौ गुना होकर हमें जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता है। इसलिए मकर संक्रांति के दिन स्नान का और दान का विशेष महत्व होता है। तो शास्त्रों के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त में किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए, लेकिन अगर आप पवित्र नदी में स्नान नहीं कर पाते हैं तो अपने घर में भी सुबह जल्दी उठकर और ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान के जल में गंगा जल मिलाकर आप स्नान कर सकते हैं। और इसके बाद भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए और जो भी आप दान करना चाहते हैं, दान की सामग्री एक जगह निकाल कर रखिए और दान की सामग्री को दोनों हाथों से स्पर्श करके और भगवान श्री हरि विष्णु का मन में ध्यान करके संकल्प करके इन सभी सामग्री का दान कर दीजिए। ये सभी सामग्री जो आप दान कर रहे हैं, आप चाहें तो किसी ब्राह्मण को भी दे सकते हैं, किसी मंदिर में या किसी धर्म स्थान में भी दान कर सकते हैं, या फिर आप किसी ज़रूरतमंद को भी दान कर सकते हैं। ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। और इसके बाद भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। तो देखिए, आज मकर संक्रांति है और मकर संक्रांति के दिन अगर आप भगवान सूर्यदेव को विशेष रूप से जल अर्पित करते हैं, प्रार्थना करते हैं उनसे, तो आपके मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। चाहे सरकारी नौकरी की कामना हो, धन की कामना हो, संतान की कामना हो, जीवन में सफलता पाना चाहते हैं, आत्मविश्वास में कमी है, आत्मविश्वास बढ़ाना चाहते हैं, मान सम्मान पाना चाहते हैं, या कोई भी और मनोकामना हो, आज भगवान सूर्यदेव की विशेष आराधना से समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण होती हैं। तो आज के दिन आपको एक तांबे का पात्र लेना है और उस पात्र में आपको थोड़ा सा गंगा जल डालना है, फिर शुद्ध जल से उस पात्र को भर लीजिए और इसके बाद इस पात्र में आपको थोड़ा सा लाल चंदन डालना है। अच्छा, जिन भक्तों के पास लाल चंदन ना हो तो वो रोली का भी प्रयोग कर सकते हैं। जो कुमकुम आप घर में प्रयोग करते हैं, पूजा में प्रयोग करते हैं, उसे भी आप जल में डालकर और भगवान सूर्यदेव को जल दे सकते हैं। तो अगर लाल चंदन ना हो तो ऐसे में आप रोली या कुमकुम का प्रयोग कर सकते हैं। तो भगवान सूर्यदेव को जल देते समय आपको जल के पात्र में थोड़ा सा गंगा जल डालना है, फिर शुद्ध जल से भर दीजिए। फिर रोली या लाल चंदन डालकर इसमें थोड़े से अक्षत डालें मिश्री डाल दीजिए। और इसके बाद आपको थोड़ी सी दूर्वा घास लेनी है, जो आपको बहुत आसानी से मिल जाती है। कई लोग तो घर में भी लगा कर रखते हैं, लेकिन अगर आपके पास घर में नहीं है तो कहीं भी पार्क में साफ़ सुथरी जगह पर दूर्वा मिल जाए तो वो दूर्वा घर लाइए और उसे साफ़ कर लीजिए, मतलब जल से शुद्ध कर लीजिए। और फिर सूर्य को जल देते समय आप उस पात्र में ये दूर्वा डालकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करेंगे। और इसके साथ ही लाल पुष्प जरूर होना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें डालकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। और भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय ओम घृणी सूर्याय नमः या ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, या फिर आप चाहें तो गायत्री मंत्र का जप कर सकते हैं। मंत्रोच्चारण के साथ ही भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। और जहां पर आप खड़े होकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं वहीं पर खड़े होकर क्लॉकवाइज तीन बार परिक्रमा कर लीजिए। उसके बाद अपने मन की कामना करते हुए भगवान सूर्यदेव से प्रार्थना कीजिए कि आपकी जो मनोकामना है भगवान सूर्यदेव की कृपा से वो पूर्ण हो। इस प्रकार से आज के दिन भगवान सूर्यदेव को आप जल अर्पित करेंगे। और आप चाहें तो थोड़ा सा धूप और दीप भी भगवान सूर्यदेव को अर्पित कर सकते हैं, मतलब जहां पर आप खड़े हैं वहीं से धूप दीप जलाकर और भगवान सूर्यदेव को दिखा दीजिए, आरती कर लीजिए। तो इस प्रकार से भगवान सूर्यदेव की पूजा आज के दिन मकर संक्रांति के दिन की जाती है। आप चाहें तो प्रतिदिन इसी प्रकार से भगवान सूर्यदेव की पूजा कर सकते हैं, इसका बहुत अधिक लाभ प्राप्त होता है। तो 15 जनवरी 2023 रविवार के दिन मकर संक्रांति है और मेरी तरफ से आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं।